screen marker जो कि नए यूट्यूबर के लिए बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम होती है कि वो कोई चीज़ को हाईलाइट नहीं कर पाते। जैसे कि अगर आपको कोई भी चीज़ को दिखाना चाहते हो, जैसे कि सर्कल बना के या फिर एक लाइन बना के या फिर कुछ भी जो आपको हाईलाइट करके दिखाना हो, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही काम आने वाली है। और अगर आप कुछ नया सीखना चाहते हैं तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि हर दिन एक नई सुबह और एक नई वीडियो आपके लिए रोज़ मिलने वाली है इस चैनल पे कंप्यूटर और सॉफ्टवेयर से रिलेटेड। तो सीखने के लिए आप जल्द से सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं, जिससे कोई भी वीडियो पहुंचे सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलते हैं वीडियो की तरफ और सीखते हैं किस तरीके से हम हाईलाइट करते हैं। तो सबसे पहले हम अपना क्रोम ओपन कर लेंगे और क्रोम में लिखेंगे screen marker. Screen marker हमने लिखा, सबसे पहली ही वाली वेबसाइट आ चुकी है जिसको हमको इंस्टॉल करना है। यहाँ से डाउनलोड screen marker पर हम एक बार क्लिक कर देंगे। ये हमारी ओपन होके आ गई screen marker. अब इसमें होता क्या है वो पूरा लास्ट वीडियो देखिए और आप बहुत ही आसान तरीके से जान जाएंगे किस तरीके से ये काम करती है। तो सबसे पहले हम इसको डाउनलोड कर लेते हैं। ये MB में नहीं KB में है, तो बहुत ही जल्द ये इंस्टॉल भी हो जाएगी और ये फ्री है, इस पर कोई भी कॉपीराइट नहीं आएगा। तो यहाँ पर हम डाउनलोड पे क्लिक करेंगे और सबसे नीचे देखेंगे हमारी ये कुछ ही सेकेंड में जो हमारा screen marker का सॉफ्टवेयर था वो इंस्टॉल हो चुका है हमारे इस पीसी में। तो यहाँ से हम ये जो एरो दिख रहा है इस पर क्लिक करेंगे, शो इन फोल्डर, यानी जहाँ पर भी ये आई है, ये देखो, इनको स्टार्ट करेंगे, डबल क्लिक करके रन करा देंगे और बस रुक जाएंगे और कुछ नहीं करना है। कुछ ही सेकेंड में ये इंस्टॉल होके ये आ चुकी है। ये देखो यहाँ पर आ गई है। इसको उठा के इधर साइड में कर देंगे। अब इस पे इसको किस तरीके से काम किया जाता है वो जान लीजिए, वो बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो सबसे पहले एक सॉफ्टवेयर हम ओपन कर लेते हैं, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल। ठीक है, इसको ओपन कर लेते हैं। ये ओपन हो रहा है। जब तक कुछ इसके पॉइंट हम देख लेते हैं कि ये हमारा जो सॉफ्टवेयर है screen marker, ये किस तरीके से हमको इसको काम करना है। अगर आप स्टूडेंट हैं या टीचर हैं और आपको बच्चों को, स्टूडेंट को अपने समझाना है स्क्रीन बोर्ड पे या डिजिटल बोर्ड पे, अक्सर देखा होगा कि लोग बताते हैं कि ये सर्कल बना दिया, ये चीज़ हाईलाइट हो गई, या फिर लाइन खींच दी वो चीज़ हाईलाइट हो गई। तो वो चीज़ें किस तरीके से होती हैं ये आप बताते हैं। यही आपका साइड में कर देते हैं और स्क्रीन टेस्ट से बताया करते हैं, लाइन खींच के या कुछ भी जो वो करना चाहते हैं। तो पूरा वीडियो लास्ट तक देखिए। अगर आप यूट्यूबर हों या फिर कोई भी चीज़ हो, अगर आप सीखने से इंटरेस्टिंग रखते हो, अगर आपके पास कंप्यूटर है तो बहुत ही ज़रूरी है ये छोटे छोटे सॉफ्टवेयर आपके लिए सीखने के लिए। ज़्यादा कुछ नहीं, ये यहाँ से हम पेंसिल लिए, सर्कल बना दिए, ये देखो सर्कल बन गया। उसके बाद ये एक लाइन होती है, लाइन कोई भी चीज़ हाईलाइट यानी दिखाने के लिए होती है, उसके नीचे खींच दिया तो जो हमारी वीडियो देख रहा है उसको एक अट्रैक्टिव सा लगेगा वो उस पर। ये देखो रेक्टेंगल, यहाँ से कुछ भी आप चूज़ कर सकते हैं। ये फिल सर्कल हो गया, ठीक। इसको मिटाने के लिए इरेजर ले लेंगे, वहीं पास में इरेजर होगी। और यहाँ से अगर आप इसको छोटा या बड़ा करना चाहते हैं अपनी इस इरेजर को, तो ये पॉइंट है, यहाँ पर क्लिक करेंगे तो ये छोटा हो जाएगा। उसके बाद ये लास्ट वाले पर करेंगे तो ये बड़ा हो जाएगा। ये देखो, तो इसको सेक करते रहेंगे और उस पर यानी चलाना होगा, और आपका जो आपने मार्कर किया था रेक्टेंगल या कुछ भी जो आपने स्क्रीन पे अपनी बनाया था वो डिलीट होता रहेगा। ये देखो, ये फिल रेक्टेंगल है, इसको भी आप डिलीट कर सकते हैं बहुत ही आसान तरीके से, और अपने व्यूअर को आप समझा सकते हैं बहुत ही आसान तरीके से, ठीक है। अब इस पर आप कलर भी इसका चूज़ कर सकते हैं। एरो ले लेंगे और यहाँ से हम अपनी जो बैक स्क्रीन है उस पर चले जाएंगे। ये देखो, अब बैक स्क्रीन पे हम काम कर सकते हैं। इसको उठा के साइड में कर देते हैं जिसमें आपको आसानी से समझ में आए, ठीक है। अब ये हो गया। अब यहाँ से आप अपनी पेंसिल वही ले लेंगे, ठीक है, ये लिया। अब आपको जैसे कि ये चीज़ हाईलाइट करनी है तो इसको बस आप कलर चूज़ करेंगे, ज़्यादातर रेड ही होता है, और रेड कलर से आप एक सर्कल क्रिएट कर लेंगे, यानी बना लेंगे जो चीज़ आपको दिखानी हो। ये सॉफ्टवेयर बहुत ही आसान तरीके से काम करता है। लाइन हो गई, आपका सर्कल हो गया, ठीक है, आपका ये सर्कल हो गया।
और अगर आप फिल सर्कल बनाना चाहते हैं यानी कोई भी चीज़, तो इस तरीके से आप बना सकते हैं। अब इस पर ये देखो कुछ ज़्यादा ही मोटा है सर्कल आपका, तो यहाँ से कलर आप चूज़ करेंगे, अभी भी है तो यहाँ से आप इसका साइज वाइज कर लेंगे, तो ये हमारा सर्कल कुछ अच्छा लगने लगा। ठीक है, आप इस पर पेंसिल से हाईलाइट कर सकते हैं, सर्कल बना के हाईलाइट कर सकते हैं। अपनी वीडियो का कोई भी पार्ट आप इंटरेस्टिंग बनाने के लिए आप लोगों को दिखा सकते हैं कि ये सॉफ्टवेयर आपका जो मार्कर होता है screen marker, ये कितनी आसान तरीके से काम करता है। तो I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो और ये वीडियो आप पहली बार देख रहे हो और आप अगर कंप्यूटर व सॉफ्टवेयर से रिलेटेड कुछ भी सीखना चाहते हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि इसी तरीके से इस चैनल पर कंप्यूटर सॉफ्टवेयर से रिलेटेड वीडियो आती रहती हैं और आपकी नॉलेज को बढ़ा देती हैं। ठीक है, आप कोई भी चीज़ हो, इसको हटाना हट गया, आप कोई भी चीज़ पर काम कर सकते हैं बहुत ही आसान तरीके से। तो ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। मिलते हैं कल आपके लिए, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।